गुड मॉर्निंग एवरीवन हम पढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर टू प्राचीन भारतीय इतिहास के आधुनिक लेखक modern writers of ancient India उसमें हमने जो वो सबसे पहले बात की उपनिवेशवादियों के विचार और योगदान, जिसमें कि हमने विलियम जोन्स के बारे में पढ़ा, चार्ल्स विल्किंस के बारे में पढ़ा, जेम्स प्रिंसेप के बारे में पढ़ा, अलेक्जेंडर के बारे में पढ़ा, एम एक्स मुलर के बारे में पढ़ा, बी एस स्मिथ के बारे में पढ़ा। उसके बाद हमने nationallist approach and contribution के बारे में पढ़ रहे हैं, जिसमें जिसमें हमने जो राजेंद्र लाल मिश्र के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं। और सेकंड हमने पढ़ा था रामकृष्ण गोपाल भंडारकर के बारे में, ठीक है। तो आज हम सबसे पहले पढ़ेंगे थर्ड पॉइंट बी के राजवाड़े का जो वो क्या क्या अप्रोच रही, क्या क्या contribution रहा, क्या योगदान रहा, ठीक है, उसको हम देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो 1869 से 1926 ईस्वी तक के रहे, ठीक है। बी के राजवाड़े महाराष्ट्र के एक अन्य विख्यात विद्वान थे। वे मराठों का इतिहास लिखने के लिए बहुत से गाँव में गए और लोगों ने हस्तलिखित स्रोत जो वो एकत्रित किए। इन स्रोतों को 22 खंडों में छापा गया। निसंदेह उनकी यह then भारतीय इतिहास के पुनर्निर्माण में बहुत लाभप्रद प्रमाणित हुई, ठीक है। उन्होंने यद्यपि कुछ अधिक नहीं लिखा, परंतु उन्होंने भारतीय विवाह की संस्था के विकास का बहुत विस्तृत वर्णन किया। तो आपको पूछा जा सकता है कि भारतीय विवाह की संस्था के विकास में जो वो किसका जो वो सबसे ज्यादा योगदान रहा, तो ए रहा था किसका, बी के राजवाड़े का। सेकंड पॉइंट देखिए, सेकंड है पीपी काणे, ठीक है। पीपी काणे संस्कृत के एक महान विद्वान थे, आ, समाज सुधारक भी थे। उन्होंने हिस्ट्री ऑफ द धर्मशास्त्र, तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि हिस्ट्री ऑफ धर्मशास्त्र जो वो किसने लिखी थी, पीवी काणे ने जो वो लिखी थी। हिस्ट्री ऑफ धर्मशास्त्र नामक एक विशाल ग्रंथ पंच खंडों में लिखा। अब वास्तव में यह प्राचीन कालीन भारतीय सामाजिक कानूनों और रीति रिवाजों का विश्वकोश है। उनकी यह then प्राचीन कालीन भारतीय इतिहास के पुनर्निर्माण में बहुमूल्य प्रमाणित हुई। नेक्स्ट देखिए, डी आर भंडारकर, ठीक है, डी आर भंडारकर। सेकंड, उससे पहले हमने पढ़ा था रामकृष्ण गोपाल भंडारकर के बारे में, ये है डी आर भंडारकर, ठीक है। डी आर भंडारकर भारत के महान विद्वानों में से एक थे। आपने भारत के राजनीतिक इतिहास के संबंध में बहुत लाभप्रद जानकारी प्रदान की है। आपके द्वारा लिखित पुस्तकों में से some aspects of ancient Indian culture of और अशोक सुविख्यात थी। तो आपको पूछा जा सकता है कि some aspects of ancient Indian culture जो वो पुस्तक जो है वो किसने लिखी थी, तो डी आर भंडारकर ने ए लिखी थी और अशोक नामक की भी पुस्तक जो वो किसने लिखी थी, डी आर भंडारकर ने लिखी थी। नेक्स्ट देखिए हेमचंद्र राय चौधरी, हेमचंद्र राय चौधरी के बारे में देखते हैं। हेमचंद्र राय चौधरी भारत के एक विख्यात इतिहासकार थे। आपने पुटली polity political history of ancient India, ठीक है, political history of ancient India किसने लिखी थी, हेमचंद्र राय चौधरी ने लिखी थी, ठीक है।
आ, तो आगे लिखा है भारत के एक विख्यात इतिहास सॉरी इस पुस्तक में आपने दसम शताब्दी ईस्वी पूर्व से लेकर छठी शताब्दी ईस्वी तक के राजनीतिक इतिहास का सुंदर वर्णन किया। इस पुस्तक में आपने विख्यात अंग्रेज़ विद्वान वी एस स्मिथ के कई बातों की आलोचना की। तो आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वी एस स्मिथ के कई बातों की अंग्रेज़ जो विद्वान था, ठीक है, उसकी बातों की आलोचना जो वो किस बुक में की गई है। तो political history of ancient India जो कि लिखी थी किसने, हेमचंद्र राय चौधरी ने लिखी थी, ठीक है। आगे लिखा है क्योंकि इस पुस्तक में आपने अशोक की शांति नीति की आलोचना की की है, जिसके कारण यह कहा जा सकता है कि आप कट्टर ब्राह्मणवाद के समर्थक थे। कट्टर ब्राह्मणवाद से अभिप्राय ब्राह्मण संस्कृति को सर्वश्रेष्ठ बताने का प्रयास करना था। तो आपको ये भी पूछा जा सकता है कि कट्टर ब्राह्मणवाद के समर्थक, ठीक है, आपने क्यों कहा जाता है उनको, हेमचंद्र राय को क्यों कहा गया? क्योंकि उन्होंने क्या किया था कि अशोक की शांति नीति की जो वो उन्होंने आलोचना की थी, ठीक है, इसलिए उनको जो वो कट्टर ब्राह्मणवाद, कट्टर ब्राह्मणवाद का मतलब जो वो क्या है कि ब्राह्मण जो भी संस्कृति होती है उसको जो वो सर्वश्रेष्ठ बताना, यही है कट्टर ब्राह्मणवाद, ठीक है, उसने प्रयास किया था। सेवन देखिए आर सी मजुमदार, इनसे रिलेटेड भी कई सारे क्वेश्चन जो वो एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। आर सी मजुमदार, तो आर सी मजुमदार की गणना विश्व के विख्यात इतिहासकारों से की जाती है। आपने इतिहास के संबंध संबंधित अनेक पुस्तकें और लेख लिखे। आपके द्वारा लिखित एंशियंट इंडिया, ठीक है, एंशियंट इंडिया किसने लिखी थी? आर सी मजुमदार ने लिखी थी। नामक पुस्तक विख्यात हुई। आपने इसमें आपने न केवल राजनीतिक अपितु सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक क्षेत्रों से संबंधित बहुमूल्य जानकारी प्राप्त की। हिस्ट्री ऑफ बंगाल, ठीक है, एक क्वेश्चन जो कई बार पूछा जा चुका है कि हिस्ट्री ऑफ बंगाल जो वो किसने लिखी थी? तो आर सी मजुमदार ने जो वही बुक लिखी थी। नाम पुस्तक अपने बंगाल के इतिहास का इन्होंने वर्णन किया था। तो इससे अतिरिक्त आपने इलेवन ग्यारह खंडों में छपी history and culture of the Indian peoples के महासंपादक थे। इनमें जो वो प्राचीन काल से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी तक भारतीय इतिहास के प्रत्येक पक्ष का विस्तृत वर्णन किया। निसंदेह आर सी मजुमदार ने भारतीय इतिहास को अद्वितीय then दी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए eight K L Nilkanth Shastri, K A Nilkanth Shastri दक्षिण भारत के एक विख्यात इतिहासकार थे। तो कहाँ के थे? नीलकंठ शास्त्री कहाँ के थे? दक्षिण भारत के थे। अब अब तक प्राचीन भारत पर जो पुस्तकें लिखी गई थी उनमें दक्षिण भारत के इतिहास का कोई विशेष स्थान नहीं प्राप्त किया गया था, ठीक है। इस अभाव को दूर करने के लिए उन्होंने क्या लिखा था 1955 में हिस्ट्री ऑफ साउथ इंडिया। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है कि हिस्ट्री ऑफ साउथ इंडिया किसने लिखी थी? तो ये लिखी थी नीलकंठ शास्त्री जी ने। इसमें प्राचीन काल से लेकर मध्य काल तक के दक्षिण भारत के इतिहास का विस्तृत वर्णन किया गया है। इस पुस्तक इतिहास में विद्यार्थियों ने आज भी विख्यात है। इसमें आपने यह प्रमाणित करने का प्रयास किया है कि दक्षिण भारत ब्राह्मण संस्कृति से बहुत प्रभावित था, इसलिए आपने दक्षिण भारत के राज्य तथा समाज के विषय में जो निष्कर्ष दिए हैं उनके साथ अनेक विद्वान सहमत नहीं है। नेक्स्ट देखिए, आज हम पढ़ेंगे दस टेन पॉइंट तक पढ़ेंगे इसको, बाकी जो वो आगे हम लोग इसको जो वो टोटल इसके जो वो कितने पॉइंट है, ट्वेल्व पार्ट है, दो पॉइंट जो वो हम लोग इसको आगे पढ़ेंगे, फिर इसके एक्सरसाइज को डिस्कस हम करेंगे। के एल जायसवाल, ठीक है, के एल जायसवाल से भी रिलेटेड जो कई सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, ठीक है। के पी जायसवाल ने नाइनटीन ट्वेंटी फोर ईस्वी में हिंदू पॉलिटी, तो हिंदू पॉलिटी किसने लिखी थी, के एल के सॉरी के पी जायसवाल ने लिखी थी, नामक विख्यात पुस्तक लिखी। आपने यह सिद्ध किया कि प्राचीन कालीन भारतीय शासन का स्वरूप तानाशाही नहीं था, ठीक है। इन्होंने क्या सिद्ध किया कि जो प्राचीन कालीन भारतीय शासक का इतिहास था वो तानाशाही नहीं था। जैसा कि पश्चिम विद्वानों ने बताया, आपका कहना है कि प्राचीन कालीन भारत में गणतंत्रीय राज्य था जिसमें लोगों को बहुत से अधिकार प्राप्त थे। भारतीय विद्वान हिंदू पॉलिटी को एक अमर रचना मानते थे। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है कि कौन से ऐसे जो वो आ, हमारे विद्वान थे जिन्होंने एक पुस्तक लिखी थी हिंदू पॉलिटी, और उन्होंने इसमें बताया कि भारतीय जो भी शासन थे प्राचीन काल में उन वो जो वो एक तानाशाही नहीं थे, उस टाइम भी जो वो गणतंत्रीय राज्य था, ठीक है। उन्होंने ऐसा इस बुक में बताया था। किसने? के पी जायसवाल ने। टेन देखिए लास्ट पॉइंट आज का, ए एस अल्तेकर, ठीक है, A S Altekar. A S Altekar Bharat के विख्यात विद्वान थे। आपने state and government and ancient India नामक विख्यात पुस्तक लिखी। देखिए इन बुक का नाम जो वो थोड़ा थोड़ा सेम ही है, तो इनको आप लोग एक अच्छे से लिख लें और तभी जो भी है आपको याद रहने वाले। State and government and in ancient India नामक विख्यात पुस्तक लिखी, ठीक है। इसमें आपने प्राचीन कालीन प्राचीन काल में उत्तरी और दक्षिणी भारत के अलग अलग राजवंशों के अंतर्गत प्रशासन और सरकारों के स्वरूप के विषय में बहुत लाभप्रद जानकारी प्रदान की। आपके द्वारा लिखित पुस्तकें education in ancient India and position of women in Hindu civilization भी सुविख्यात थी। प्राचीन कालीन भारतीय इतिहास के पुनर्निर्माण में इन पुस्तकों का महत्वपूर्ण योगदान दिया। एक बार रिकैप करते हैं फिर से। और देखिए ए एस अल्तेकर ने जो वो क्या लिखा था, state and government and ancient India, ये जो इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी। इनकी जो पुस्तक थी एजुकेशन इन एंशिएंट इंडिया, ये भी इन्होंने लिखी थी। Position of women in Hindu civilization, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि पोजीशन ऑफ वुमेन, वुमेन की पोजीशन कहाँ पे हिंदू सिविलाइजेशन में कैसी थी, तो उन्होंने एक पुस्तक लिखी थी उसमें जो वो इसका वर्णन किया होगा, ठीक है।
और हिंदू पॉलिटी हिंदू पॉलिटी नाम की पुस्तक जो के पी जायसवाल ने लिखी थी, उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि भारतीय जो शासक थे पुराने समय में, वो जो वो, उनका स्वरूप जो वो तानाशाही नहीं था। के एल नीलकंठ शास्त्री ने क्या लिखा था? A history of South India जो वो इन्होंने लिखी थी, नीलकंठ शास्त्री का नाम है, याद रखना, दक्षिण भारत से, ठीक है। R C Majumdar, R C Majumdar ने जो क्या लिखा था? एंशियंट इंडिया नामक विख्यात पुस्तक थी। हिस्ट्री ऑफ़ बंगाल भी इन्होंने लिखी थी। History and culture of the Indian peoples भी इन्होंने लिखी। तीन बुक इनकी याद रखना, आर सी मजुमदार की कौन कौन सी? Ancient India, history of Bengal and history and culture of the Indian peoples. Hemchandra Roy Chowdhury के बारे में देखते हैं, उन्होंने लिखी थी political history of ancient India. Political के बारे में किसने लिखा था? हेमचंद्र राय चौधरी ने लिखा था। इन्होंने किस विद्वान की जो वो निंदा की थी, आलोचना की थी, तो बी ए स्मिथ की जो वो इन्होंने आलोचना की थी इसको। डी आर भंडारकर, इन्होंने क्या लिखा था? Some aspects of ancient Indian culture, culture के बारे में आर सी भंडारकर ने लिखा था। के बी काणे, के बी काणे ने हिस्ट्री ऑफ़ the धर्मशास्त्र लिखा था। आ, सबसे पहले हमने पढ़ा था बी के राजवाड़े, ठीक है, बी के राजवाड़े ने क्या किया था उन स्रोतों को बाईस खंडों में, इनका भी काफी योगदान था, ठीक है। इन्होंने भी क्या किया, मराठों के इतिहास में इतिहास लिखने के लिए बहुत से गाँव में गए थे, ठीक है। तो ये था हमारा आज का लेक्चर और this is the end. Okay, thank you and have a nice day.